नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV uttar pradesh की खास पेशकश किस्सा यूपी का, और मैं हूं आपके साथ सृष्टि मैठानी। अतीक Ashraf हत्याकांड के बाद बहुत से राज अतीक की कब्र के साथ ही दफन हो गए हैं। हर आए दिन ये नई अपडेट मिल रही है कि अतीक Ashraf के कातिल जो थे उनका मास्टरमाइंड कौन है, ये किधर छिपे हो सकते हैं। तो वहीं अगर इस वारदात के बाद अगर कुछ उजागर हो रहा है तो वो बड़े सवाल है। ये सवाल कि अब अतीक के जाने के बाद अतीक के साम्राज्य का क्या होगा, क्या ये बुलडोजर बाबा के आवेश में आकर ढह जाएगा या इसे दोबारा जिंदा करने के लिए गैंग वॉर होगा। सवाल ये भी कि आखिर इस पूरी वारदात के अहम किरदार शाइस्ता और Guddu Muslim अब तक पुलिस की पकड़ में क्यों नहीं आ पाए, कैसे करके ये फरारी को अंजाम दे पा रहे हैं, इनके आगे का क्या प्लान है और पुलिस को आज इनकी लोकेशन से जुड़ी क्या इंटेल मिली है। इन सभी सवालों की आज डिकोडिंग हम यहाँ पर करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
राजीव जी, इससे पहले हम अतीक और इस पूरे हत्याकांड के सिरों पर आगे बढ़े, एक और इंपॉर्टेंट इंटेल हमारे सामने आ रही है और वो उमेश हत्याकांड से जुड़ी है। बताया जा रहा है कि 44 सेकंड में जिस मर्डर को अंजाम दे दिया गया उसके लिए बतौर पूरी प्लानिंग की गई थी। जो हत्यारे थे उनको आईफोन मुहैया कराया गया, उनके लिए प्रॉपर कोडिंग की गई थी। आपको क्या लगता है कि जो अभी इस पीछे मास्टरमाइंड है उनको इसके खुलासे से क्या दिक्कत हो सकती है?
देखिए, जो स्थितियां हैं Atiq Ahmed और Ashraf, ये दोनों की प्लानिंग जो थी उस पर कई चर्चाएं हो चुकी है।
जी।
हम लोगों ने भी अपने दर्शकों को इस बारे में जानकारी दी रखी है कि ये हत्या जो उमेश पाल की हुई थी वो अचानक से नहीं हुई थी, उसके लिए एक पूरी प्लानिंग की जरूरत थी और उसके पीछे जो हिडन एजेंडा इसका था इसके बारे में भी काफी चर्चा हुई है, क्योंकि किसी को दिन दहाड़े मारने के लिए एक प्लानिंग की जरूरत होती है, रेकी की जाती है।
जी।
अब पता चल रहा है कि उमेश पाल के पड़ोस में रहने वाला एक ऑटो ड्राइवर इस रेकी के पीछे था, जिसको यह दिया गया था, जिम्मेदारी दी गई थी कि वो उसकी रेकी करे, बताए एक एक पल की खबर कि कैसे कैसे कहां जाता है, कहां रहता है।
जी। जी।
और इसके साथ ही जो Atiq Ahmed का पूरा परिवार इसमें शामिल था, जिसमें असद भी था, अली भी था, शाइस्ता भी थी और Ashraf भी था।
जी।
यानी कि ये जो प्लानिंग के बाद अभी समस्या इस बात की है कि अभी तक Atiq Ahmed के परिवार के चार लोगों का नाम इसमें आ रहा था।
जी।
Atiq Ahmed, Ashraf, ये दोनों की मौत हो गई, हत्या कर दी गई। दूसरे स्तर पर असद, जो कि शूट आउट में शामिल था, जो लीड कर रहा था, शूटर था, उसका भी इनकाउंटर हो गया।
जी।
Shaista Parveen, जो कि इसके पूरे पिक्चर की मास्टरमाइंड मानी जा रही थी, यानी कि Ashraf और अतीक ये दोनों जो कोऑर्डिनेट कर रहे थे वो Shaista Parveen से कर रहे थे। उमेश पाल की हत्या के लिए जो शूटर अरेंज किया गया था उसके लिए Guddu Muslim था और Shaista Parveen जो थी वो सारे शूटर से खुद ही मिल रही थी, पैसा दे रही थी, लेकिन अली का नाम कहीं नहीं आ रहा था, जो कि Atiq Ahmed का एक दूसरा बेटा है, अभी जेल के अंदर है। अब इस खुलासे के बाद उसके ऊपर भी इसके चार्जेस लगेंगे और इस पर अब यह चर्चा होने लगी। यूपी सरकार ने यह शुरू कर दिया कि उससे मुलाकात करने के लिए कोई नहीं जाएगा, क्योंकि मुलाकात करने वालों में एक जो साजिश करने वाला था वो Atiq Ahmed का वकील भी था। वही ये प्रोवाइड करता था कि वकीलों को अपने क्लाइंट से मिलने जुलने के लिए आज़ादी होती है, वो जाकर मिल सकता है, पैरवी कर सकता है, क्योंकि सौ से ज़्यादा मुकदमे इन लोगों के ऊपर हैं, तो किसी न किसी मुकदमे की सुनवाई होती ही रहती है और उस संदर्भ में वकील उनके पास जाएगा और इन लोगों के पास जो वकील जाएगा तो वो एक नया इंफॉर्मेशन लेके बाहर आता था, इसलिए वकील को भी गिरफ्तार कर लिया गया है जो उसका वकील हनीफ था। अब इसमें सबसे बड़ी समस्या Atiq Ahmed के बचे हुए परिवार की है। Shaista Parveen फरार है, Guddu Muslim फरार है और अतीक Ashraf की हत्या हो गई है, जिसमें अब नया एंगल से इस हत्याकांड की जांच भी चल रही है। पुलिस ने जो पिछले दिनों बताया उसमें साफ तौर पर दिख रहा है कि इस हत्या के पीछे Guddu Muslim भी हो सकता है। जो उल्टा पड़ा है अतीक Ashraf का दांव, जो वो चाह रहा था कि 2002 में जैसे इन दोनों ने अपने ऊपर हमला करवाया था, Atiq Ahmed ने अपने आसपास में बम फोड़वाए थे ताकि इनको सुरक्षा मिल सके, इसको पहले से ज्यादा कड़ी सुरक्षा मिले और सरकार कोई ज्यादा कड़ी कार्रवाई न कर सके, उसी तरह का एजेंडा इसमें भी था। और उस एजेंडे के तहत Atiq Ahmed चाहता था कि जब वो पेशी के लिए जाए, मेडिकल चेकअप के लिए जाए, तो उस समय उसके ऊपर हमला हो, लेकिन हमला जो हो उसे सीधा निशाना न बनाया जाए, पुलिस वाले को निशाना बनाया जा सकता है, उस पर पैर में गोली लग सकती है, घायल किया जा सकता है, ताकि वो सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सके, जो पहले भी कर चुका था कि हमारे जान को खतरा है तो हम उत्तर प्रदेश से बाहर किसी जेल में शिफ्ट होना चाहते हैं, हमारी सुरक्षा की कड़ी व्यवस्था की जाए। लेकिन अब जो स्थिति सामने आ रही है शाइस्ता और गुड्डू को लेकर, इसमें भी ये लग रहा है कि ये फरार जो है वो अपने पूरे काली कमाई को इकट्ठा करने के लिए है, क्योंकि इन लोगों को पता है कि हम अगर जेल चले गए तो उसके बाद Atiq Ahmed ने जो 1800 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति रखी है, जो सट्टा के कारोबार में इन्वेस्ट करता था, जो रियल एस्टेट के कारोबार में इन्वेस्ट कर रहा है, वो सारे के सारे पैसे अटक जाएंगे, कोई भी वापस नहीं करेगा। अब इसकी शुरुआत भी हो गई। पिछले दिनों ही एक बिल्डर ने आरोप लगा दिया और आरोप किस बात का लगाया कि अतीक के बेटों ने धमकी दी है, 5 करोड़ रुपए की मांग की है। इसके पीछे का रीजन यही था कि Atiq Ahmed के साथ वो पहले भी कारोबार करता था, 16-16 मामले उसके ऊपर दर्ज हैं जो Atiq Ahmed के साथ का ही है। लेकिन फिर भी अब लगने लगा है कि ये जो पैसे वापस करना है वो अभी पैसे वापस क्यों करें। अगर Shaista Parveen भी जेल चली गई, Guddu Muslim भी जेल चला गया, तो ये 5 करोड़ की जो रकम है वो 10 20 50 लाख में इसके शूटरों के साथ सेटल कर लेंगे। तो ये जो दोनों के फरार होने के पीछे वजह है वो यही है कि अपने लोगों को कोऑर्डिनेट कर सके और वो जो इसकी काली कमाई है उस पर कम से कम कब्जा बनाए रख सके।
राजीव जी, आज इनकी लोकेशन को लेकर भी पुलिस ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है, ये चीज क्या है?
देखिए, जिस तरीके से पहले से ही हम लोग इस पर बात कर रहे थे कि Atiq Ahmed जो है वो मुस्लिम बाहुल इलाकों को अपने साथ रखता है और जिस तरीके से जब मुंबई जो उस समय बॉम्बे हुआ करता था, उस समय जो कई गैंग वहां चला करते थे, वो अपने अपने जगह अपने अपने इलाकों में अपना वर्चस्व रखते थे और वहां के लिए वो गॉडफादर हुआ करते थे। अब धीरे धीरे वो नेटवर्क टूट गया। जिस तरीके से वीरप्पन जब चंदन की तस्करी करता था तो आसपास के आदिवासी बहुल क्षेत्रों में जहां जहां पर उनकी पहुंच थी उन लोगों को खुश करने के लिए पैसे देता था और वहां के लिए वो गॉडफादर की तरह था। इसीलिए जब पुलिस वहां पहुंचती तो उसके बाद वो लोग वीरप्पन की सुरक्षा करते। उसी तरीके से Atiq Ahmed भी प्लान बना रहा था पहले से ही कि जब हमें जरूरत पड़े तो कुछ मुस्लिम बाहुल इलाके जो गांव हों या फिर मोहल्ले हों, उन जगहों पर हमें सुरक्षा देने की व्यवस्था की जाए। और इसीलिए इन लोगों ने ये व्यवस्थाएं जो की थी, आज उसका परिणाम सामने आ रहा है। क्योंकि पुलिस ने बताया कि एसटीएफ घटौली पहुंची और वहां पर जब उसकी टीम पहुंची तो सबसे पहले तो मस्जिद से एक अनाउंसमेंट किया गया और वो अनाउंसमेंट था कि सारी महिलाएं बुर्का पहन के पुलिस से सुरक्षा के लिए बाहर आ जाएं। और जब वह बुर्का गैंग पूरी के पूरी तरीके से पुलिस को रोकने के लिए बाहर आई तो उसी में Shaista Parveen भी थी और पुलिस को समझ नहीं आया कि इन बुर्का वालियों में Shaista Parveen कौन है। इन बुर्का गैंग का आड़ लेके Shaista Parveen वहां से फरार हो गई। अब समस्या यह है कि अगर पुलिस हर महिला को बुर्का हटा के देख चेहरा देखने की कोशिश करती तो उस पर भी एक बड़ा बवाल होता कि महिलाओं के इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, मुस्लिम महिलाओं को बेपर्दा किया जा रहा है। इसीलिए इस बीच जो सबसे कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए और जिसके लिए प्लान चल रहा है वो उस मस्जिद के ऊपर है जहां से अनाउंसमेंट किया गया था, क्योंकि ये सारे के सारे अपराधियों का अड्डा बना हुआ है। मस्जिदों में भी Atiq Ahmed, मुख्तार अंसारी जैसे लोगों का पैसा था, इन लोगों को वो पालता है और यही उसके लिए सुरक्षा कवच बन के रहा है। तो इसलिए अब सबसे पहले मस्जिदों पर जो अजान के लिए लाउड स्पीकर लगाए जा रहे हैं और पहले से भी लगाए गए हैं, उसको उतरवाने की तैयारी की जा रही है। और बुर्का गैंग के लिए एक महिला एसटीएफ टुकड़ी भी साथ में ले जाने की बात की जा रही है कि अब अगर ऐसी स्थिति आई तो सारी महिलाओं को महिला पुलिस वाले जो है वो सब देखेगी, चेक करके आएगी, क्योंकि अभी तो इस बात की उम्मीद, संभावना पुलिस के पास नहीं थी कि जब हम उस गांव में जाएंगे तो महिलाएं घरों में रहेगी और घरों में रहेगी तो हमें तलाश करने में इतनी परेशानी नहीं होगी, वो बाहर निकल जाएगी बुर्का पहन के। ये सारी संभावनाएं पर पुलिस काम नहीं कर रही थी, इसलिए शाइस्ता फरार हो चुकी है। लेकिन जहां तक Guddu Muslim की बात है, ये दोनों भी अभी टच में हैं और कोशिश कर रहे हैं कि जब इन लोगों की वसूली पूरी हो जाए तो वो पुलिस के सामने सरेंडर करे। लेकिन जहां तक Guddu Muslim का सवाल है, उसका तो इनकाउंटर होना लगभग तय है, क्योंकि उसके बचने की कोई उम्मीद नहीं है, संभावना नहीं है। जितना दिन तक वो भाग रहा है वो भागते रहे, उसका इनकाउंटर निश्चित है, जिस तरीके से एसटीएफ ने दबाव बनाया है। अब उसके बाद की बात है कि शाइस्ता और गुड्डू कब इस पूरे फरारी जीवन में से बाहर निकलेंगे, अंत होगा। और फिर जो गैंगवार चल रहा है Atiq Ahmed के गैंग के अंदर, वो तो आपस में लड़ने वाले ही हैं। सौ से ज्यादा ऐसे गुर्गे उनके हैं, शूटर उसके हैं, जो कि वर्चस्व की लड़ाई में शामिल हो चुका है। मोहल्ले से लेकर प्रदेश में अलग-अलग क्षेत्रों पर जहां-जहां Atiq Ahmed वसूली करता था, उसके पीछे ये लोग जो इसके शूटर हैं वो अब आपस में भिड़ गए हैं और इस वर्चस्व की लड़ाई में ही ये आपस में निपट जाएंगे।
जी बिल्कुल, गैंग वॉर भी देखने को मिल सकता था। जो छोटे बड़े जो लोग थे, जो गैंग्स थी, जो एक वक्त पे अतीक के सामने आने से भी डरती थी, आज अतीक के मौत के बाद कहीं ना कहीं वो वर्चस्व पाने के लिए आपस में लड़ सकती है, खून खराबा हो सकता है। तो आज अतीक हत्याकांड में लगातार नए खुलासे हो रहे हैं और उस पर हम हर माइन्यूट डिटेल आपको मुहैया करा रहे हैं। जैसा कि आप सबके सामने ये बात आ चुकी है कि लेडी डॉन शाइस्ता और बमबाज Guddu Muslim पुलिस के साथ चूहा बिल्ली का खेल खेल रहे हैं। ऐसे में उनकी काली करतूत के अंजाम से वो कब तक बच पाएंगे, ये बात देखने वाली होगी। किस्सा यूपी में आज के लिए बस इतना ही। हम लौटेंगे किसी दूसरे मुद्दे, दूसरे किस्से के साथ। तब तक देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।